This is video number 50 of kinematics and this is another section in which we are going to study the rain man problems. Rain man problems. Rain और मैन के बारे में बात करने वाले हैं। रेन की डायरेक्शन कैसी है, मैन किस डायरेक्शन में चलेगा तो अपना अम्ब्रेला किस डायरेक्शन में होल्ड करेगा। These are the questions like this. एक बात इस पे थोड़ी सी हम बात करेंगे। देखिए, पहली बात ये अंडरस्टैंड करनी है कि नॉर्मली डायरेक्शंस आप कैसे लिखते हो। अब डायरेक्शंस आपकी सिक्स हैं, फोर नहीं याद रखना, सिक्स डायरेक्शंस हैं। देखो कैसी, north, south, east and west. बाकी दो, बाकी दो ये हैं, अपवर्ड्स और इसी के नीचे कौन सी, डाउनवर्ड्स। ये देखो, आपको डॉट भी दिखाई देना चाहिए, क्रॉस भी दिखाई देना चाहिए, बड़े अच्छे से आपको पता चलना चाहिए। RAIN MAN PROBLEMS में आपको एक बड़ी अच्छे से क्लियर होनी चाहिए बात कि जो रेन गिर रही है वो किस डायरेक्शन से आ रही है, अपवर्ड्स आ रही है। माइंड it please, north से नहीं बोल देना, बहुत से लोग बोलते हैं रेन ऐसे गिर रही है, नॉर्थ से तो ना गिरती है रेन, ये तो एक ही प्लेन में है सारे, ये ऊपर से आएगी रेन। तो इसलिए अगर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो ये जेड एक्सिस है। और you can simply say this, ये देखो ऐसे भी आप कर सकते हो, आप चेंज कर दो, आप नॉर्मली इसको ऐसा बोलना शुरू कर दो, east west upward downward. North south कहाँ गया, उसको कर लो उधर। मैंने बोला था आपको एक बार कि एक्सिस हम चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मतलब ये एक्स एक्सिस, ये जेड एक्सिस, वाई एक्सिस है जो हमारे को अब यहाँ नजर नहीं आती, जिसको मैं यहाँ बना नहीं सकता, उसको डॉट क्रॉस से शुरू शो कर लो अपनी प्रॉब्लम्स के लिए, RAIN MAN PROBLEMS के लिए। तो ये एक मेजर डिफिकल्टी आती है अंडरस्टैंडिंग में, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में इस बात को लेके। फिर क्वेश्चन पेपर में आता है कि मैन इस डायरेक्शन में चल रहा है। आप जस्ट इमेजिन करो कि अगर आप स्कूटर पे जा रहे हो, किसी टू व्हीलर पे जा रहे हो, I mean to say two wheeler पे जा रहे हो और आपको बारिश हो रही है और आपको अपना अम्ब्रेला होल्ड करना है, बारिश बिल्कुल वर्टिकली डाउनवर्ड सीधा गिर रही है, तो आप अपने अम्ब्रेले को कैसे, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला को कैसे रखोगे बताओ? आप अपने अम्ब्रेला को बिल्कुल क्या वर्टिकल रखोगे? नहीं, आप अपने अम्ब्रेला को रखने का तरीका क्या होगा, वो होगा, एक हो गया वी रेन, एक हो गया we man, और तीसरी चीज आ गई वी आर एम, मतलब रेन मैन को कैसे दिखाई दे रही है, रेन मैन को कैसे गिरती हुई दिखाई दे रही है, एक्चुअली रेन कैसे गिर रही है we are, man actually कैसे चल रहा है वी एम, और रेन उसको कैसे दिखाई दे रही है, कैसे उसके ऊपर गिर रही है, इस वी आर एम।
तो आपको अम्ब्रेला भी किसके किसकी डायरेक्शन में रखना पड़ेगा? वी आर एम की। वी आर एम की। मैं आपको एक प्रॉब्लम के थ्रू इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं। This is our first problem. A man is walking with 3 meter per second due east. VM 3i. Rain is falling vertically downwards, vertically downwards. North से नहीं, नॉर्थ से कैसे रेन गिरेगी? देखो मैं लिख रहा हूं, आप समझना जरा प्लीज। मैंने उसको अभी भी जेड एक्सिस माना, मैं वाई एक्सिस भी मान सकता हूं, ये भी याद रखो। रेन वाई एक्सिस से गिर रही है, हम ऊपर नीचे को भी वाई एक्सिस बोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वी आर इक्वल टू क्या आएगा? फोर जे ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फोर जे, आप जेड एक्सिस को आप वाई, सॉरी, आप रेन को गिरने वाली डायरेक्शन को आप वाई एक्सिस मान लो। नॉर्मली हम ऊपर से नीचे को क्या मानता था मैं, जेड एक्सिस, आप वाई मान लो, जे लिख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसमें काम नहीं ना। अगर तीस, तीसरी एक्सिस भी यूज हो रही होती तो फिर हम बात करते हैं, यहाँ पे एक्सिस ही दो यूज हो रही हैं तो एक्स और वाई रखेंगे, ठीक है। तो ये आ गया four J. We R M निकाल लो, वी आर एम मैंने गलत लिखा, वर्टिकली डाउनवर्ड गिरती है ना, तो इसलिए माइनस फोर जे आएगा। अब आप कंफ्यूजन शुरू हो गई आपकी। मैन किस डायरेक्शन में जा रहा है? इधर। रेन जब गिर रही है तो किस डायरेक्शन में गिरती है? ऐसे ऐसे नीचे की तरफ। ये, ये नहीं देखना ऊपर बनाया है, ये देखना है एरो कहाँ है, एरो कहाँ जा रहा है, नीचे की तरफ, इसलिए minus four J. V R M, V R minus V M, minus three I minus four J. I पहले लिखते हैं इसलिए आपको अलग लग रहा होगा। Minus three I minus four J, ये डायरेक्शन आ गई, ठीक है। ये डायरेक्शन आई। आओ मैं आपको दिखाऊं ये डायरेक्शन आएगी कैसे। ये डायरेक्शन कहां हुई? Minus three I minus three, ये हुई। रेन ऐसे आपको नजर आ रही है। एक जो मैन इस डायरेक्शन में चल रहा है, रेन गिर ऐसे रही थी, देखो समझो इसको, मैन चल रहा है ऐसे, सॉरी मैन चल रहा है ऐसे, एरो डालो इसके ऊपर, रेन गिर रही है ऐसे, ये कौन है? ये है वी आर एम। अब तुम इसको अगर डायग्रामेटिकली बनाओ तो कैसा दिखेगा? रेन कैसे गिर रही है? ये ऐसे। अम्ब्रेला कहां रखोगे?
ठीक है, मेरी ड्राइंग पे नहीं ज़्यादा जाना, अम्ब्रेला ऐसे रखेंगे। मैं तो बोलता हूँ ये अम्ब्रेला वगैरह बनाने में टाइम वेस्ट करना ही नहीं चाहिए, ठीक है। इसकी शक्ल तो उन्होंने देखनी है उसने, उसको एंगल से मतलब है कि अम्ब्रेला कितने एंगल पे रखेंगे, ये एंगल निकालना है। वर्टिकल के साथ जनरली एंगल बोलता है कि वर्टिकल के साथ एंगल बताओ। ये याद रखना, नॉर्मली जब भी RAIN MAN PROBLEM आती है वो हमेशा पूछेगा कि जो अम्ब्रेला है वो वर्टिकल के साथ कितना एंगल बनाएगा, मतलब तुमने ये एंगल निकालना है। फाइन, तुम्हारा ये इधर गिर रहा है, रेन ऐसे गिर रही है नीचे की तरफ, तुमने ये एंगल फाइंड करना। मैं बताऊंगा अभी आपको, अम्ब्रेला आपने ऐसे रखा है, फाइन। और मैं आपको बता रहा हूँ अम्ब्रेला बनाने में नहीं टाइम वेस्ट करना, मैं पहले ही बता देता हूँ। यहाँ रखना है, अम्ब्रेला ऐसे बनाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये, ये अम्ब्रेला है, मेरे को अम्ब्रेला की इस, इस चीज़ से मतलब ही नहीं है, मुझे सिर्फ उसकी इस जो उसकी, अ, हैंडल है ना उससे मतलब है, जो उसकी ये स्टिक होती है इससे मतलब है कि ये स्टिक कितना एंगल बनाएगी, किसके साथ, वर्टिकल के साथ। This is the question. अच्छे से करते हैं इसी क्वेश्चन को दोबारा और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। देखो ज़रा ध्यान से देखो, man is going towards east with a velocity of, with a velocity of 3 meter per second. ये आ गया वी एम, ये आ गया आपका, ठीक है, ये आ गया आपका, अभी निकाला हमने, आई जे में भी निकाल सकते हो आप, अब मेरे को तो वही पसंद है, आई जे में लिखता हूँ मैं। We are, कई लोग इसको डायग्राम से ही करते हैं, मैं नहीं करता लेकिन। तो V R minus V M, यहाँ आया आपने वो देखा, दोनों माइनस हैं तो दोनों माइनस हैं तो ऑब्वियसली इधर आएगा, ये आ गया वी आर एम, फाइन, ठीक है। तो रेनफॉल कैसी गिरती हुई हमें नजर आई, this is the direction of the rainfall, fine. ऐसे छाता कहाँ रखोगे, बिल्कुल इधर, ये, ये छाते की डंडी, ठीक है। Angle, this is the angle जो मुझे फाइंड करना है। क्या ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा? बिल्कुल वर्टिकली अपोजिट एंगल है, क्यों नहीं बराबर होंगे, ठीक है। ये जो आपने अभी निकाला इसके क्या, क्या दो वैल्यूज आई थी यहां, ये भी माइनस आई थी और ये भी माइनस आई थी ना, दो कंपोनेंट नहीं निकाले अपनी आपने, क्या आई थी? ये आया था आपका फोर और ये आया था आपका थ्री, ठीक है। ये एंगल निकालना, ये भी थ्री हो गया, ट्राइंगल बन गई यहाँ। ये एंगल निकालना है, किसके बराबर होगा ये angle? Perpendicular upon base, tan theta equal to three by four, tan theta equal to three by four. When tan theta equal to three by four तो आपका सिंपली आ गया रिजल्ट क्या, theta equal to thirty seven degree. तो थर्टी सेवन डिग्री उसको एंगल पे रखना पड़ेगा ये वाला अम्ब्रेला। फाइन, आप चलो। To a person moving eastward with a velocity of, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये प्रॉब्लम, अच्छी प्रॉब्लम है, सेकंड टाइप है। वो तो बिल्कुल सिंपल प्रॉब्लम थी जिसने बेसिक क्लियर किया, ठीक है। अब ये वाला अच्छी प्रॉब्लम है। To a man, to a person moving towards east with a velocity of, चलो जी एक चीज़ तो मुझे पूरी पूरी दी हुई है, क्या दिया है पूरा पूरा? V M is given clearly. क्या दिया वी एम के बारे में? वी एम इज गिवन कितना? V M is equal to four point eight I. Fine. Rain appears to fall vertically downwards with a speed of, appears to, appears to, rain appears to fall, rain is falling नहीं, rain appears to fall, this is V R M, vertically downwards, 6.4 J, vertically downwards minus. Find the actual speed and direction of the rain. कोई बात नहीं, ये आ गया इतना, आप डायग्राम में भी देख सकते हो इसको। मुझे क्या निकालना है इस बार? मुझे निकालना we are. तो we are किसके बराबर होगा? V R M plus V R M. तो वी आर एम प्लस क्या? प्लस वी एम, प्लस करना है दोनों को। तो V R is equal to क्या हुआ? देखो V R is equal to क्या हुआ? We are is equal to हो गया 4.8 I minus six point four J, minus six point four J. खत्म हो गया, खत्म हो गया। Find the actual speed and direction of the rain, तो डायरेक्शन ऑफ रेन भी निकल गई। आप इसको डायग्रामेटिकली शो कर दो, डायग्रामेटिक देखो मैं डायग्राम बना रहा हूं। Man is moving towards east, rain appears to fall downwards. ये आ गया आंसर क्या आया? 4.8 आई माइनस सिक्स पॉइंट फोर जे। ठीक है, एक प्लस है एक माइनस है। ये देखो ये डायरेक्शन है किसकी, ये किसकी डायरेक्शन है पहले ये बताओ, वी आर एम की।
ये किसकी डायरेक्शन है? मैन की। रेनफॉल कैसे गिर रही होगी एक्चुअली? विंड भी चलती है ना कभी कभी, कभी कभी रेनफॉल टेढ़ी नहीं पड़ती तो टेढ़ी पड़ रही है, लेकिन दिख मैन को कैसी रही है? वर्टिकल। ये इंटरेस्टिंग है इधर। अब देखो ये आ गया, रेनफॉल कैसे गिरेगी? रेनफॉल ऐसे है, ऐसे, ये रेनफॉल ऐसे गिर रही है, एक्चुअली ऐसे गिर रही है। ये समझने वाली बात है इसमें। रेनफॉल एक्चुअली ऐसे गिर रही है, दिख ऐसे रही है जो vertically downwards. Yes this is correct. बस कुछ भी नहीं है। अम्ब्रेला कैसे रखना पड़ेगा वो वी आर एम डायरेक्शन बताता है, वो वी आर एम के साथ, कहीं we are के साथ नहीं बना, ये we are है। पूरी वैल्यूज हमें मालूम है इसकी। ये लो, ये एंगल निकाल के दिखा दो उसको, ये वाला तो हमें बड़े अच्छे से मालूम है ये कितना कंपोनेंट आया है इसका, 4.8, ये कंपोनेंट कितना आया है इसका, 6.4, किसका? We are का। ट्राइंगल दिख रही है सामने, perpendicular upon base, tan theta, ये थीटा ले लो, परपेंडिकुलर 6.8 डिवाइडेड बाय 4.8 कितना बना? 16, फोर बाई थ्री, ये लो 53 डिग्री आ गए, 53 डिग्री विद द हॉरिजॉन्टल। ध्यान से ना एग्जैक्टली पता होना चाहिए कौन सा एंगल किसके साथ पूछा है, फिर वो तो डिपेंड करता है ना वो कौन सा एंगल बता रहा है भाई, किसके साथ एंगल निकालना है तुमने। तो tan theta equal to four by three आ गया। जब when tan theta is equal to four by three, theta equal to 53 degree, three by four हो तो 37 डिग्री। वैल्यूज तो याद होनी चाहिए, वैल्यूज के बिना नहीं काम बनेगा। This is the next problem. To a man walking at a rate of 3 kilometre per hour, ठीक है, 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है एक मैन, ठीक है, 3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, let it be like this कि मैन यहाँ चल रहा है, ठीक है, कितनी स्पीड से? 3 की। तो उसको दिखाई देता है 3 किलोमीटर की स्पीड से जब वो चलता है तो उसको दिखाई देता है कि रेन वर्टिकली डाउनवर्ड्स गिर रही है।
जैसे ही वो स्पीड अपनी सिक्स कर देता है तो उसको लगता है रेनफॉल जो है वो 45 डिग्री विद the vertical बना रही है। 45 डिग्री विद the vertical बना रही है, जब वो तेज चलना शुरू कर देता है। तो कैसे करेंगे इस प्रॉब्लम को हम देखेंगे जरा ध्यान से। मैन की स्पीड हम क्या ले लेंगे? Velocity of man is equal to three I पहले केस में, फ़र्स्ट केस में। रेन ले लो आप we are जो गिर रही है एक्चुअली रेन गिर रही है, वो क्या ले लो? A I plus B J ठीक है? तो वी आर एम किसके बराबर होगा? वी आर एम किसके बराबर होगा? देखो पहली कंडीशन लिख रहा हूँ मैं, ठीक है? चलो इसको मैं अच्छे से करके देता हूँ आपको दूसरी ब्लैंक शीट पे। देखो V R V M three I V R A I plus B J हमें मालूम नहीं है डायरेक्शन यही निकालनी है हमने। V R M A minus three I plus B J V R minus V M given condition कह रही है कि भाई वो वर्टिकली डाउनवर्ड्स दिखाई देती है। जैसे ही वर्टिकली डाउनवर्ड्स दिखाई देती है, इसका मतलब इसके अंदर ये वाला कंपोनेंट नहीं है। तो A minus three equal to क्या हो गया? ज़ीरो ए इक्वल टू क्या आ गया? थ्री चलो जी, एक कंडीशन से एक बात पता चल गई। अब सेकंड कंडीशन सेकंड कंडीशन कहती है वी एम इजी है ये। Six I V R R थोड़ा चेंज हुआ। वो तो रेनफॉल तो वैसे ही है, बस अपीयर चेंज हो रही है उसको होती हुई। V sorry V R M six minus नहीं A minus six A minus six I plus B J अब 45 डिग्री एंगल बना रही है वो with the vertical with the vertical 45 है तो हॉरिजॉन्टल भी 45 ही हुआ। तो वो कब होता है 45 एंगल जब ये और ये आपस में बराबर हों। तो ए की वैल्यू आपको पहले से मालूम है कितनी है? थ्री ए की वैल्यू पहले से कितनी है? थ्री तो बी भी कितना हुआ? तो बी बी की वैल्यू क्या हो गई? ए माइनस सिक्स तो बी की वैल्यू भी थ्री आएगी। ठीक है? ए की वैल्यू थ्री आ रही है तो बी की वैल्यू भी थ्री आएगी। माइनस थ्री है ना यहाँ पे, ये देखो ना, ये दोनों बराबर है। A minus six equal to B A minus six equal to B तो A minus six equal to B तो ए की वैल्यू थ्री डाल दो तो B equal to minus three आ गया।
तो b equal to minus three आ गया। तो इसलिए एक्चुअल क्या आ गया उसका रेनफॉल का गिरने का, ठीक है, three I three I minus three J, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या आ गया आपका आंसर, जो रेनफॉल है उसका आंसर क्या आया, वेलोसिटी ऑफ द रेन पूछा है उसने, तो वी आर किसके बराबर आ गया, ए की वैल्यू थ्री निकाली थी आपने, बी की वैल्यू माइनस थ्री निकाली आपने, तो ये उसकी डायरेक्शन भी मैंने निकाल दी और ये भी। तो स्पीड जो पूछी है आपको उसके अकॉर्डिंग रेनफॉल की स्पीड पूछी है आपको सिर्फ, ठीक है, कि क्या स्पीड से गिर रही है। तो अंडर रूट ऑफ थ्री का स्क्वायर प्लस थ्री का square equal to three under root two, three under root two. तो ये इसका आंसर है three under root two metre per second. तो ऐसे करनी है प्रॉब्लम्स, कुछ प्रैक्टिस और करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगी और भी चीज़। प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट होती है इन सब की चीज़ों में। Thank you very much.